महराश में आज बड़ी राजनीती घटना करम देखने को मिल रहे हैं क्योंकि आज शरत पवार और मुख्यमंत्री उधव ठाकरे के बीच वर्षा बंगले पर आपात बैठक हो रही है पता चुला है कि बैठत में कॉंग्रिस के नेता भी मौजूद रहेंगे नरसल कल प्रिधान मंत्री मोदी ने चार राजों में जीत के बाग एडी की कारवाई की चितावनी दी थी उन्होंने कहा कि कुछ लोग एडी की कारवाई को धार्मिक रंदे रहे हैं हाला कि मोदी ने पवार का नाम लिए बिना कहा था कि वो भ्रष्टाचारियों को नहीं छोडेंगे गोवा और उत्तरप्रदेश दोनों राजों में शिवशेना और राकमपा को बड़ा जटका लगा है वहीं चार राजों में एक बार फिर बीजेपी की जीत हुई है उमीद है कि इस नतीजे की पुष्ट भूमी पर उद्धफ ठाकरे और शरत पवार के बीच चर्चा होगी पीम मोदी ने कहा कि रश्टाचार के खिलाफ कारवाई होनी चाहिए या नहीं लेकिन कुछ ऐसी कारवाई को रोकने के लिए काम कर रहे है ये कहकर उन्होंने शरत पवार पर निशाना साधा क्योंकि एडे द्वारा नवाव मलिक की गिरफतारी के बाद शरत पवार ने इस पर टिपनी की थी पवार ने आरोप लगाया था कि मलिक को दाउद से इसले जोडा जा रहा है क्योंकि वो मुसल्मान है मोदी ने गुरुवार को उश्रत पवार की खबर ली मेटर मुमे के लिए राजसोनी के साथ नीशा ठाकुर के रपोर्ट